जय हिंद मित्रों, history bysn में आपका स्वागत है। मित्रों, आज हम इतिहास के बड़े ही महत्वपूर्ण वन लाइनर लेके उपस्थित है। तो आइए देखते हैं, स्टार्ट करते हैं पहला सवाल। तो पहला देखते हैं, भारत में स्थानीय स्वशासन का प्रारंभ किसने किया? तो लॉर्ड रिपन ने अठारह सौ बयासी में किया था। मध्यकालीन भारत का सर्वाधिक विवादास्पद शासक किसे माना जाता है? तो मोहम्मद बिन तुगलक को माना जाता है, मोस्ट ये भी। आगे देखते हैं, मौर्य सम्राट अकबर, मौर्य सम्राट अशोक के शासनकाल में प्रांतों की संख्या पाँच थी। तक्षशिला किस प्रांत की राजधानी थी? तो उत्तरापथ की राजधानी थी। अजंता की कौन सी गुफा सर्वाधिक प्राचीन है जिसमें सोलह बौद्ध उपासकों को स्तूप की ओर आगे बढ़ते हुए चित्रित किया गया है? तो गुफा संख्या नौ में ये दिखाया गया है। गुप्त प्रशासन में गज सेना का अध्यक्ष किसे कहा जाता था? तो उसे महापीलुपत कहा जाता था गज सेना के अध्यक्ष को। नेक्स्ट देखते हैं, बराहमिहिर द्वारा रचित बृहत संहिता में चालुक्य वंश को किस जात का माना गया है? तो सूलिक जात का माना गया है। राष्ट्रकूट राजवंश के चोल लेखों में किस राजा को सुंगमता, सुंगमता तौर सुंगमता वर्त अर्थात करों को हटाने वाला कहा गया है? तो कुलोतुंग प्रथम को जो कहा गया है। गुलाम वंश का शासक अलाउद्दीन मसूद शाह किस परिवार से संबंधित था? तो इल्तुतमिश के परिवार से संबंधित था। आगे देखते हैं, सल्तनत काल में विद्वानों एवं धार्मिक लोगों को प्रदान की जाने वाली आर्थिक सहायता क्या कहलाती थी? तो इदरार कहलाती थी। अकबर ने पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में मेड़ता पर सरफुद्दीन के नेतृत्व में विजय प्राप्त की। वहाँ का शासक कौन था? तो जयमल था, ये मोस्ट है। एंग्लो इंडियन हिंदू एसोसिएशन की स्थापना किसने की? तो हेनरी विवियन डिरोजियो ने की थी, मोस्ट है भी। आगे देखते हैं, महात्मा बुद्ध की मृत्यु के पश्चात उनके शरीर के अवशेषों पर कितने स्तूपों का निर्माण किया गया? तो आठ स्तूपों का निर्माण किया गया था। गुप्तोत्तर काल में राजा द्वारा प्रदत्त भूमि अनुदानों के आज्ञा पत्र को क्या कहलाते थे? तो शासन पत्र कहलाते थे वो। आगे है, किस इमारत को ताजमहल की फुहड़ नकल कहा जाता है? तो बीबी का मकबरा जो कि औरंगाबाद में स्थित है उसको कहते हैं। हुजूर दफ्तर क्या था? तो ये पुणे में पेशवा का सचिवालय था। लिंगायत संप्रदाय के अनुयायी किस देवता के उपासक थे? तो ये शिव के उपासक थे। दीवान इंसा का क्या कार्य था? तो पत्र व्यवहार का कार्य था दीवान इंसा का। दिल्ली सल्तनत का वह कौन सा सुल्तान था जिसने एक अकाल संहिता तैयार की थी, किया था? तो मोहम्मद बिन तुगलक जो है ये अकाल संहिता तैयार करवाया था। आगे देखते हैं, लोहगढ़ का किला किसने बनवाया था? तो ये गुरु गोविंद सिंह ने बनवाया था। कश्मीर के मार्तंड मंदिर के संस्थापक कौन थे? तो ये ललितादित्य मुक्तापीड थे। ऋग्वेद में किस अपराध का सबसे अधिक उल्लेख किया गया है? तो पशु की चोरी, पशु चोरी का जो है ऋग्वेद में सर्वाधिक उल्लेख हुआ है। आगे देखते हैं, उत्तर वैदिक काल में शासन व्यवस्था का सामान्य स्वरूप क्या था? तो ये राजतंत्र था। नेक्स्ट देखते हैं, मौर्य वंश का कौन सा शासक वृद्धावस्था में जैन संत भद्रबाहु के साथ दक्षिण चला गया था? तो ये चंद्रगुप्त मौर्य था। गुप्तोत्तर कालीन भूमि व्यवस्था के विरोध अथवा विद्रोह स्वरूप किस धार्मिक संप्रदाय का उदय हुआ? तो लिंगायत संप्रदाय का उदय हुआ था। नेक्स्ट देखते हैं। मनु एवं याज्ञवल्क्य की स्मृतियों में स्त्रियों को किसके समतुल्य माना गया है? तो शूद्रों के समतुल्य माना गया है। महमूद गजनवी ने भारत में प्रथम तथा अंतिम आक्रमण किस वर्ष किए? प्रथम आक्रमण एक हज़ार एक ईस्वी में तथा अंतिम आक्रमण एक हज़ार सत्ताईस ईस्वी में किया था। महमूद गजनवी ने भारत पर सत्रह बार आक्रमण किए थे। आगे देखते हैं। राष्ट्रकूट किस राजवंश का उत्तराधिकारी राजवंश था? तो ये वाकाटक राजवंश का उत्तराधिकारी था। नेक्स्ट देखते हैं। पूर्व वैदिक या ऋग्वैदिक काल, ऋग्वैदिक का काल क्या माना जाता है? तो पंद्रह सौ ईसा पूर्व से एक हज़ार ईसा पूर्व के बीच माना जाता है। आर्य शब्द का क्या अर्थ है? श्रेष्ठ या कुलीन। आर्य शब्द का अर्थ है श्रेष्ठ या कुलीन। आर्यों की भाषा क्या थी? तो ये संस्कृत उनकी भाषा थी। आर्यों का मुख्य व्यवसाय क्या था? पशुपालन एवं कृषि उनका मुख्य व्यवसाय था। आगे देखते हैं। आर्यों ने सबसे पहले किस धातु की खोज की? तो लोहा की खोज की उन्होंने। आर्य शब्द क्या इंगित करता है? निर्जात समूह को इंगित करता है। वैदिक गणित का महत्वपूर्ण अंग क्या है? तो शुल्ब सूत्र है, मोस्ट है। वेदों का संकलन करता किसे माना जाता है? महर्षि कृष्ण द्वैपायन वेद व्यास को माना जाता है, मोस्ट है। वैदिक धर्म का मुख्य लक्षण किसकी उपासना थी? ये प्रकृति की उपासना का उल्लेख उसमें मिलता है। ऋग्वेद का कौन सा मंडल पूर्णता सोम को समर्पित है? तो नवा मंडल जो है पूर्णता सोम को समर्पित है। गायत्री मंत्र किस पुस्तक से लिया गया है? तो ये ऋग्वेद से लिया गया है। स्त्रोत एवं प्रार्थना किस वेद से संबंधित है? तो ऋग्वेद से संबंधित है। ऋग्वेद में कुल कितनी सूक्तियां हैं? तो हज़ार अट्ठाईस सूक्तियां हैं। ऋग्वेद में कुल कितनी ऋचाएं हैं? तो दस हज़ार चार सौ बासठ ऋचाएं हैं ऋग्वेद में। नेक्स्ट देखते हैं। ऋग्वेद में इंद्र के लिए कितनी ऋचाएं हैं? तो दो सौ पचास हैं। ऋग्वेद में अग्नि के लिए कितनी ऋचाएं हैं? तो दो सौ दो सौ हैं। ऋग्वैदिक युग की प्राचीनतम संस्था कौन सी थी? तो विदथी है। ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी किसे माना गया है? तो सरस्वती को माना गया है, मोस्ट है। यजुर्वेद का संबंध किससे है? स्त्रोत, कर्मकांड एवं बलिदान से संबंधित है। नेक्स्ट देखते हैं। यजुर्वेद के पाठकर्ता को क्या कहते हैं? तो अध्वर्यु कहते हैं। कौन सा वेद गद्य और पद्य में है? तो यजुर्वेद जो है गद्य और पद्य में है। अथर्व का क्या अर्थ है? पवित्र जादू। प्रथम विधि निर्माता कौन है? तो मनु है प्रथम विधि निर्माता। भगवान कृष्ण भक्त का प्रथम और प्रधान ग्रंथ कौन सा है? श्रीमद् भागवत गीता है। नेक्स्ट देखते हैं।
वैशेषिक दर्शन के प्रतिपादक कौन है? तो उलूक कणाद है। मीमांसा दर्शन के प्रतिपादक कौन है? तो जैमिनी है वो। वेदांत दर्शन के प्रतिपादक कौन है? तो बादरायण है। और 850 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व का काल युग क्या कहलाता है? तो ब्राह्मण युग कहलाता है। न्याय दर्शन को किसने प्रचारित किया था? तो गौतम ने प्रचारित किया था न्याय दर्शन के लिए। आगे देखते हैं। प्राचीन भारत में निष्क किसे कहा जाता था? ये स्वर्ण आभूषण था जो कि गले में पहना जाता था। योग दर्शन के प्रतिपादक कौन है? तो ये पतंजलि है योग दर्शन के प्रतिपादक। उपनिषद पुस्तकें किस पर आधारित हैं? तो ये दर्शन पर आधारित हैं उपनिषद पुस्तकें। कपिल मुनि द्वारा प्रतिपादित दार्शनिक प्रणाली कौन सी है? तो ये शाक्य प्रणाली है। नेक्स्ट देखते हैं। भारत में लौह धातु के प्रचलन के प्राचीनतम प्रमाण मिले हैं अतरंजी खेड़ा से। कर्म का सिद्धांत किससे संबंधित है? ये मीमांसा से संबंधित है। उच्च वर्ण नारी का निम्न वर्ण पुरुष के साथ विवाह है, प्रतिलोम विवाह उसे कहते हैं। वैदिक काल में संस्कारों की कुल संख्या कितनी है? तो सोलह है। आगे देखते हैं। गायत्री मंत्र की रचना किसने की? तो ये विश्वामित्र ने किया था। उपनिषद काल में राजा अश्वपत किस स्थान के शासक थे? तो ये कैकई के राज अश्वपत, राजा अश्वपत थे। आगे देखते हैं। वैदिक नबी कुंभा या कुभा का उद्गम कहाँ से हुआ? तो अफ़गानिस्तान से हुआ है। प्राचीन भारत में मुख्य ब्रीह शब्द किसके लिए प्रयुक्त हुआ? तो चावल के लिए प्रसिद्ध हुआ है। विष्णु पुराण विष्णु पुराण किस वंश से संबंधित है? तो ये मौर्य वंश से संबंधित है। मत्स्य पुराण किस वंश से संबंधित है? इस आंध्र सातवाहन वंश से संबंधित है, मोस्ट है। वायु पुराण किस वंश से संबंधित है? ये गुप्त वंश से संबंधित है। अद्वैतवाद का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? तो ये शंकराचार्य ने प्रतिपादित किया था। विशिष्ट द्वैतवाद का सिद्धांत किसने दिया था? तो ये रामानुज ने दिया था। द्वैतवाद का सिद्धांत किससे संबंधित है? माधवाचार्य से संबंधित है। नेक्स्ट देखते हैं। महावीर के पिता कौन थे? महावीर के पिता कौन थे? तो ये सिद्धार्थ थे, ज्ञात ज्ञात्रिक कुल के शासक थे। महावीर की माता कौन थी? ये त्रिशला थी, लिच्छव गणराज लिच्छव गणराज के राजा चेटक की बहन थी। महावीर के बचपन का नाम क्या था? तो ये वर्धमान नाम था इनका। महावीर को किस नदी के तट पर पूर्ण ज्ञान प्राप्त हुआ? तो रिजपालिका नदी के तट पर एक साल वृक्ष के नीचे उनको जो है ज्ञान प्राप्त हुआ था। आगे देखते हैं। महावीर के प्रथम अनुयायी कौन थे? उनके दामाद जामिन, जामाता, जमाली उसका नाम था। प्रथम जैन भिक्षुण कौन थी? ये तो दधिवाहन की पुत्री चंपा थी। महावीर ने अपने शिष्यों को कितने गणधर्मों में विभाजित किया था? तो ग्यारह ग्यारह गणधर्मों में विभाजित किया था किया था महावीर ने।
ऐसा कौन सा गंधर्व था जो महावीर की मृत्यु के बाद भी जीवित रहा? आर्य सुधर्मा, ये जो है महावीर के बाद भी जीवित थे, उनके बाद जो है यही प्रमुख होते हैं। स्थूलभद्र के सिद्ध क्या कहलाते थे? तो श्वेतांबर कहलाते थे। तो स्थूलभद्र के शिष्य जो है श्वेतांबर कहलाते थे क्योंकि ये श्वेत वस्त्र धारण करने वाले थे। भद्रबाहु के सिद्ध क्या कहलाते थे? दिगंबर कहलाते थे। ये नग्न रहने वाले, रहने में विश्वास करते थे। आगे देखते हैं। जैन धर्म के सप्तभंगी नय, जैन धर्म के सप्तभंगी ज्ञान के अन्य नाम क्या क्या हैं? तो स्यादवाद और अनेकांतवाद जो है नाम है। जैन तीर्थंकरों की जीवनी किसमें संग्रहित है? भद्रबाहु द्वारा रचित कल्पसूत्र में है। आगे देखते हैं। आगे है, महावीर को निर्वाण कैसे प्राप्त हुआ? राजा मल्ल राजा सस्तिपाल के राजप्रसाद में। महावीर की मृत्यु के बाद जैन संघ का अध्यक्ष कौन बना? तो सुधर्मन बना था, जिसे सुधर्मा अभी इसके पहले बताए थे। जैन धर्म की पवित्र पुस्तक कौन सी है? तो आगम है। जैन धर्म को अंतिम राजकीय संरक्षण किस वंश के शासकों ने दिया? तो गुजरात के चालुक्य वंश के शासकों ने दिया था। आगे देखते हैं। परिशिष्ट पर्व के रचयिता कौन है? तो आचार्य हेमचंद्र जो परिशिष्ट पर्व के रचयिता हैं। जियो और जीने दो किसने कहा था? तो स्वामी महावीर ने, महावीर स्वामी ने कहा था। जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए क्या शब्द है? तो कैवल्य है उसका नाम। द्वितीय जैन सभा का आयोजन कब और कहाँ हुआ? तो ये छठी शताब्दी ईसा पूर्व पाँच सौ बारह ईस्वी में बलभी गुजरात में हुआ था, मोस्ट है। आगे देखते हैं। जैन तीर्थंकर ऋषभदेव का प्रतीक चिन्ह क्या है? तो ये सांड है। जैन तीर्थंकर पार्श्वनाथ का प्रतीक चिन्ह क्या था? तो ये सर्प था। कौन सा क्षेत्र पार्श्वनाथ से संबंध होने के कारण जैन सिद्ध क्षेत्र माना जाता है? ये सम्मेद शिखर जो है माना जाता है। नेक्स्ट देखते हैं। सिंधु घाटी, सिंधु सभ्यता में तौल माप की इकाई, तौल इकाई किस अनुपात में थी? तो ये सोलह के अनुपात में थी, मोस्ट है। सैंधव सभ्यता के लोग यातायात के लिए किसका प्रयोग करते थे? तो दुपहिया, चौपहिया, बैलगाड़ी या भैंसा गाड़ी के उपयोग करते थे। मेसोपोटामिया के अभिलेखों में वर्णित मेलुहा शब्द का अभिप्राय किससे है? तो ये सिंधु घाटी की सभ्यता से है, मोस्ट है ये मेलुहा से तात्पर्य सिंधु सभ्यता से। आगे देखते हैं। हड़प्पा संस्कृत का शासन संभवतः किस वर्ग के हाथ में था? तो ये वणिक वर्ग के हाथ में। हड़प्पा एवं मोहनजोदड़ो को एक विस्तृत साम्राज्य की जुड़वा राजधानी किसने कहा था? ये पिगट महोदय ने किया था, कहा था। सिंधु सभ्यता के लोग धरती को क्या मानकर पूजते थे? उर्वरता की देवी थे। स्वास्तिक चिन्ह संभवतः किसकी देन है? तो ये हड़प्पा सभ्यता की देन है, मोस्ट है। आगे देखते हैं।
सिंधु सभ्यता में किस देवता की उपासना सर्वाधिक प्रचलित थी? तो मातृ देवी की। नखलिस्तान सिंधु सभ्यता के किस स्थल को कहा जाता है? तो मोहनजोदड़ो को कहा जाता है, मोस्ट है। हड़प्पा में एक अच्छे जल प्रबंधन का पता किस स्थान से चलता है? तो धौलावीरा से चलता है। हड़प्पा सभ्यता में मोहरें किससे बनाई जाती थी? तो सेलखड़ी की बनाई जाती थी, मोस्ट है। आगे देखते हैं। हड़प्पा के निवासी किस खेल में रुचि रखते थे? तो ये शतरंज में रुचि रखते थे। हड़प्पा किस नगर को सिंध का बाग कहा जाता है? मोहनजोदड़ो को कहा जाता है सिंध का बाग, मोस्ट है। हड़प्पा सभ्यता के संपूर्ण क्षेत्र का आकार किस प्रकार है? तो ये त्रिभुजाकार है, मोस्ट है भी। आगे देखते हैं। सिंध घाटी के लोग किस हथियार से परिचित नहीं थे? तो ये तलवार से परिचित नहीं थे। एकमात्र हड़प्पाकालीन स्थल कौन सा है जिसका निचला शहर सामान्य लोगों के रहने हेतु भी किले, किले से घिरा हुआ था? तो ये कालीबंगन था। पर्दा प्रथा एवं वेश्यावृत्ति किस सभ्यता में प्रचलित थी? तो ये सैंधव सभ्यता में प्रचलित थी। हड़प्पा के लोग कौन सी फसल सबसे आगे, फसल में सबसे आगे थे? तो कपास उगाने में सबसे आगे थे। हड़प्पा के लोगों की सामाजिक पद्धति कैसी थी? उचित समतावादी ये पद्धति थी। नेक्स्ट देखते हैं। सिंधु सभ्यता के लोग किस प्रकार के बर्तन प्रयोग में लाते थे? काले रंग के डिजाइन किए हुए लाल मिट्टी के बर्तन। सिंधु क्षेत्र में उत्पादित कपास के ग्रीस या यूनान के लोग किस नाम से पुकारते थे? तो सिंडोन के नाम से पुकारते थे। नेक्स्ट देखते हैं। किस हड़प्पा कालीन स्थल से पुजारी की प्रस्तर मूर्तियां मिली हैं? तो ये हड़प्पा से मिली हैं। किस सिंधुकालीन स्थल से एक ईंट पर बिल्ली का पीछा करते हुए चूहे के पंजों के निशान मिले हैं? तो ये चन्हुदड़ों से मिले हैं। आगे देखते हैं। किस हड़प्पा कालीन स्थल से प्राप्त जार पर चोंच में मछली दबाए चिड़िया एवं पेड़ के नीचे खड़ी लोमड़ी का चित्रांकन मिलता है? लोथल से मोस्ट है। चालाक लोमड़ी का कहानी जो है लोथल से मिली है। आगे देखते हैं। सैंधव सभ्यता के विनाश का संभवतः सबसे प्रभावशाली कारण क्या था? तो बाढ़, बाढ़ था। अगला है, आग में पकी हुई मिट्टी को क्या कहा जाता था? तो ये टेराकोटा कहा जाता था। नेक्स्ट देखते हैं। गर्तावास गड्ढा घर के साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो कश्मीर नवपाषाणिक, कश्मीरी नवपाषाणिक पुरास्थल बुर्जहोम से। रोमन सिक्के कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो अरिकामेड से, जो कि पांडिचेरी के निकट है, मोस्ट है ये। धन्यवाद मित्रों, मेरा वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट में जरूर लिखिएगा। धन्यवाद।